गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज हम चर्चा करेंगे Bell's palsy की समस्या के ऊपर, या फिर इसी को facial paralysis भी बोला जाता है, चेहरे का लकवा भी बोला जाता है। इस समस्या के ऊपर चर्चा करेंगे। इसमें अचानक से एक तरफ चेहरा डेविएटेड होने लगता है, एक तरफ चेहरे की पैरालिसिस हो जाती है, चेहरे की मांसपेशियां एक साइड की लेफ्ट या राइट किसी भी एक तरफ की वीक हो जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, जिससे चेहरा एक तरफ drop करने लगता है, मुंह टेढ़ा होने लगता है, मुंह से saliva नीचे आ सकता है, निगलने में, पानी पीने में परेशानी होने लगेगी, ऐसी कुछ लक्षण आने लगते हैं। यदि कुछ ऐसा है तो ये वीडियो आपके लिए है, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें मैंने ये बताया है कि ऐसी समस्या क्यों डेवलप होती है, क्या ऐसे कारण होते हैं कि ऐसी समस्या डेवलप हुई और क्या लक्षण आते हैं जिससे हम पता करें कि ये यही बीमारी है या फिर कोई और है। और लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस समस्या को ठीक करने की जो सबसे असरदार तीन होम्योपैथिक दवाइयां हैं उनकी चर्चा करूंगा, उनकी एग्जैक्ट पोटेंसी और लेने का एग्जैक्ट तरीका बताऊंगा जिसे लेके आप बेस्ट रिजल्ट पा सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर संतुष्ट पांडे, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका। चेहरे की मांसपेशियों का एक तरफ डेविएटेड हो जाना, सडनली डेविएटेड हो जाना या फिर सडनली टेढ़ा हो जाना, पूरे शरीर में सब कुछ तो ठीक है लेकिन चेहरे की आधे आधे चेहरे की मांसपेशी एक तरफ टेढ़ी हो जा रही है तो ये facial palsy कहलाती है। ये एक वायरस की वजह से होती है जो चेहरे की नस पे या फिर चेहरे की nerve पे अटैक करता है, जिससे वो nerve इन्फ्लेम्ड हो जाती है, स्वेल कर जाती है और लक्षण देने लगती हैं। लक्षणों की बात करें तो इसमें लक्षण यही आते हैं कि चेहरा एक तरफ डेविएटेड होगा, निगलने में परेशानी होगी, खाने में परेशानी होगी, बोलने में परेशानी होगी, कई बार जीभ कट जाती है, चिक्स कट जाते हैं, सर दर्द मिल सकता है, चेहरे में वन साइड पेन मिल सकता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट से लक्षण होते हैं। जिस त-, जिस तरफ की पैल्सी मिल रही, जिस तरफ का चेहरा टेढ़ा हो रहा है, उस तरफ की, उस तरफ के कान से पेशेंट को नॉइज़ के लिए सेंसिटिव भी हो जाता है, मतलब थोड़ी सी भी आवाज़ उसके कान में चुभने जैसी लगती है। ये कुछ लक्षण मिलते हैं। यदि कुछ ऐसा लक्षण मिल रहा है या facial palsy से आप सफ़र कर रहे हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट सी मेडिसिन होती हैं जिन्हें लेके अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। ऐसी कंडीशन में सबसे पहली मेडिसिन का नाम आता है एकोनाइट। यदि आपकी कंप्लेंट एकदम सडनली चालू हुई, एकदम अचानक से चालू हुई, आप ठंड की वजह से चालू हुई या ठंडी हवाओं के एक्सपोजर से चालू हुई और होने के बाद आपको बहुत उलझन हो रही है, बहुत घबराहट हो रही है, आपको डर लग रहा है, तो ऐसी कंडीशन के लिए एकोनाइट बहुत अच्छी मेडिसिन आप साबित होती है। इस मेडिसिन की 200 पोटेंसी की चार-चार बूंदें दिन भर में दो बार दीजिए, अच्छा रिजल्ट मिलता है। दूसरी मेडिसिन होती है cadmium sulph. ये मेडिसिन उस कंडीशन के लिए अच्छी मेडिसिन साबित होती है जब आपको facial palsy तो है, साथ ही साथ पेशेंट को निगलने में परेशानी हो रही है, खाने में परेशानी हो रही है, saliva निकल रहा है या drop कर रहा है, आइज़ को बंद करने में परेशानी हो रही है, तो उसके लिए cadmium sulph मेडिसिन होती है। इस मेडिसिन की भी 200 पोटेंसी की चार बूंदें सुबह सुबह शाम दीजिए, अच्छा रिजल्ट पाएंगे आप।
लास्ट मेडिसिन होती है कॉस्टिकम। कॉस्टिकम उस कंडीशन के लिए मेडिसिन साबित अच्छी मेडिसिन होती है जब Bell's palsy या चेहरे की पैरालिसिस स्पेशली राइट साइड की है। ऐसा नहीं है कि इसे लेफ्ट साइड में नहीं दे सकते हैं, लेफ्ट साइड में भी इसका रोल है, लेकिन राइट साइड के पेशेंट जिसमें Bell's palsy हो रही है उसमें अच्छा रोल ये प्ले करती है। ऐसे पेशेंट जिसको कंप्लेन सडनली आई है और उसे बोलने में परेशानी हो रही है, ऐसे पेशेंट को बात करते करते टंग कट जा रही है या फिर चिक्स उसके दांत से कट जा रहे हैं, ऐसे पेशेंट को वीकनेस लग रही है, बहुत ज़्यादा कमजोरी लग रही है, फिर भी पेशेंट रेस्टलेसनेस में है, मतलब आराम नहीं करना चाह रहा है, उस कंडीशन के लिए अच्छी मेडिसिन साबित होती है कॉस्टिकम। कॉस्टिकम मेडिसिन की भी 200 पोटेंसी की चार चार बूंदें दिन भर में आप 3 बार दीजिए, अच्छा रिजल्ट पाएंगे। इग्नेशिया मेडिसिन भी ऐसी कंडीशन के लिए अच्छा रोल प्ले करती है। इग्नेशिया मेडिसिन उस कंडीशन में अच्छा रोल प्ले करती है जब किसी पेशेंट को ऐसी कंडीशन हुई है और उसके पहले वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में था, तनाव में था, चिंता में था, डिप्रेशन में था, किसी भी वजह से बहुत ज़्यादा ग्रीफ में था और उसके बाद ऐसी समस्या डेवलप हो गई है, तो ऐसे पेशेंट की ये बहुत अच्छी मेडिसिन होती है इग्नेशिया। इस मेडिसिन की भी आप 200 पोटेंसी दे सकते हैं। 200 पोटेंसी की चार चार बूंदें दिन भर में 2 बार दीजिए, इफेक्टिव रिजल्ट पाएंगे, अच्छा रिजल्ट पाएंगे। Dear friends, thank you, thanks for watching.